हाँ जी, कैसे हो सब? देखो, मेरे पास एक क्वेश्चन था किसी बच्चे का कि मैं श्योर हूं कि मेरा इस बार जो एग्जाम है वो नहीं क्लियर हो सकते, मेरे को मेरी पोजीशन का पता है, तो अब आप बताओ मैं क्या करूं, मैं छोड़ दूं अपने एग्जाम को इस बार देने के लिए, ताकि कहीं ये ना हो कि मैं एग्जाम दे दूं और मेरे को पता है मेरा क्लियर नहीं हो पाएगा, फिर मैं ज़्यादा डीमोटिवेट होऊंगा, है ना, उल्टा मैं एग्जाम दे के रिजल्ट की वेट में लग जाऊंगा। तो बेटर नहीं है कि मैं इस बार अपनी ये जो अटेम्प्ट है इसको दूं ही ना, या फिर मैं दूं, मतलब मैं कंफ्यूज्ड हूं। अब मैं आपको सबसे पहले तो ये बता दूं कि आप मेरे को सुन रहे हो, चाहे आपकी पोजीशन ऐसी नहीं भी है जो मैंने आपके साथ डिस्कस की है, चाहे आपकी पोजीशन इससे कहीं बेटर है, मतलब आपको पता है कि आप क्लियर कर सकते हो, सिर्फ एक एग्जाम का जो डर होता है वो हर बच्चे के माइंड में होता है, तो भी ये जो मैं आपके साथ आज इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं, इन शॉर्ट हर बच्चे के लिए ये चीज अल्टीमेटली बेनिफिशियल होने वाली है। तो सबसे पहले याद से वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर न्यू हो तो याद से सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं एग्जाम तक आपके पास ऐसे ऐसे टॉपिक्स उठाकर लाऊंगा जो आपके लिए अल्टीमेटली आपको काफी बेनिफिट दिलवाएंगे। चलिए अब मैं आता हूं उस क्वेश्चन के आंसर पर कि ऐसी सिचुएशन में क्या करना चाहिए। अब देखो, मेरा बहुत बहुत ज्यादा क्लियर कट आंसर है कि मान लो मैं अगर श्योर हूं कि मेरा नहीं क्लियर हो सकता और मैं क्विट करने का सोच रहा हूं, तो एक बार जैसे फॉर एग्जांपल आज हमारे पास जो भी डेट है प्रेजेंटली और 4-5 दिन में हमारे पेपर स्टार्ट होने वाले हैं, तो क्या अगर आज मैं क्विट करता हूं, जब तक मेरे एग्जाम कंप्लीट होने हैं, मैं मान लेता हूं 10 दिन या 15 दिन और लगने हैं, हमने एग्जाम दे के फ्री भी हो जाना है, तो अब हमारे पास जो आज हम इसको क्विट करने लगे हैं, तो क्विट करने के बाद इसका ऑल्टरनेटिव मेरे पास दूसरा प्लान क्या है। दूसरा प्लान मतलब ये नहीं कि मैं सीए छोड़ के कुछ और करने लगा हूं, मेरे कहने की बात ये है कि ये 10-15 दिन भी मैं कहां और बेटर वे में यूटिलाइज करना चाह रहा हूं, कि क्या मेरे पास दूसरा प्लान रेडी है कि मेरी अगली नवंबर के अटेम्प्ट के ये 15 दिन भी ना वेस्ट हो, तो बेटर है मैं आज ही क्विट करके अपने वो नेक्स्ट प्लान को फॉलो करना शुरू कर दूं। क्या मेरी स्ट्रेटजी मेरे पास रेडी है पेपर पर, मेरी एक एक दिन का मैंने सारा हिसाब किताब बना लिया है? अगर तो मैं वो बनाकर बैठा हूं तो मैं अगर ये जो जब तक एग्जाम होने हैं ये 15 दिन भी अगर मैंने एग्जाम पर लगा दिए तो उधर मेरे टारगेट के 15 दिन शॉर्ट हो रहे हैं, फिर तो मैं बोलूंगा कि आप तो इतना पक्का डिसीजन कर चुके हो कि आपको तो पता ही है नेक्स्ट अटेम्प्ट में आपने पास हो ही जाना है, तो ठीक है, अगर आपको लग रहा है इस पर आपकी पोजीशन बेकार है तो आप छोड़ दो।
फिर तो मैं मानूंगा कि आप छोड़ दे हो, क्योंकि आपको ये पंद्रह दिन उस पर्पज के लिए चाहिए। लेकिन अगर ऐसा है कि एक बार छोड़ दूंगा, पहले तो मैं दस दिन माइंड को रिलैक्स करूंगा कि ये मेरे साथ क्या हुआ है ना, उसके बाद मैं देखता हूं कि अब मैंने आगे क्या करना है। तो मैं आपको फैक्ट बताऊं, फिर तो ये पंद्रह दिन सीधी सी बात अपने माइंड में फिट कर लो, छोड़ने क्यों है। देखो एग्जाम नहीं क्लियर हो सकते वो एक अलग बात है, लेकिन अपने माइंड को यही मैसेज दे दो कि अगर हमने चलो एग्जामिनेशन फॉर्म भरा हुआ है, हमने फी पे की हुई है, तो अपने एग्जाम को एज ए टेस्ट ही मान लें कि मैं पेपर देने जरूर जाऊंगा, ठीक है, लेकिन मैं इसको अपने पेपर नहीं मान रहा। ये जो मेरे पास हाथ में दो चार पांच दिन हैं, मैं इसमें जो पॉसिबल है स्टडी करूंगा। मैं ये समझ के जा रहा हूं कि मैं एक टेस्ट दे रहा हूं और देखते हैं मैं टेस्ट में कैसा परफॉर्म कर पाता हूं, और जैसे मेरे टेस्ट कंप्लीट हो जाएंगे, अब जैसे नॉर्मली आप कोई टेस्ट सीरीज लगाते हो तो ये थोड़ी होता है टेस्ट देने के बाद आप आराम से बैठ जाते हो। अब आपको लगेगा जैसे भी आपके टेस्ट गए हैं, लेकिन आपको तो आगे कंटिन्यू करना ही, हम तो वैसे भी नवंबर का सोच रहे हैं, तो एज ए टेस्ट ही लेकर चलें, हम पेपर को क्यों क्विट करें यहाँ पे कि नहीं मैंने एग्जाम नहीं देने। तो पहली बात तो यह है कि मेरे हिसाब से अगर क्विट करने का सोचते हैं तो मेरा अगला प्लान अगर खराब हो रहा है तो फिर तो मैं बोलूं मैं छोड़ दूं, लेकिन अगर मेरे पास अभी कुछ अगला प्लान ही नहीं है तो सबसे पहले मुझे इसमें अपना फुल जोश और टारगेट के साथ पढ़ना चाहिए। अब मेरी दूसरी यहाँ पे इसी चीज का आंसर, उसके बाद मैं आपको फिर फाइनल कंक्लूड करता हूं। देखो मेरा दूसरा आंसर ये है, हम लोग कई बार ना इतना डर जाते हैं। देखो सीधी सी बात है, अगर कोई बंदा जंग के मैदान में लड़ रहा है और उसको लग रहा है जी मेरे पास तो है छोटी सी बंदूक, ठीक है, छोटी सी गन है मेरी, और सामने एक बंदा टैंक लेके आ रहा है, अब मुझे पता है कि वो मुझे मार देगा। अब क्या, अब वो जिसके पास छोटी सी गन है वो भाग जाए, सारी दुनिया उसे देख रही है, क्या वो भाग जाए? या वो कुछ अपनी तरफ से मैक्सिमम कोशिश करे कि चलो जो भी है लड़ूंगा। देखो कहते हैं ना, कई बार आपने सुना होगा कि मतलब चाहे मैं हार जाऊंगा लेकिन मेरी चर्चा जीतने वाले से ज्यादा होगी कि देखो इसने ऐसे जंग लड़ी, चाहे ये हारा लेकिन मैं तो सारे मेरे बारे में डिस्कस कर रहे हैं, चाहे हारा फिर भी डिस्कशन मेरे नाम की हो रही है कि इसने ऐसे किया, देखो इसने ऐसे किया, इसने यहां पे ऐसे ट्राई किया। तो क्यों ना हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश करें, एटलीस्ट हमारे पेरेंट्स को ये तो यकीन आएगा कि हाँ ऐसे हमने तुझे कभी पढ़ते नहीं देखा। तो अगर आप तुम यही चीज रखोगे फिर तुम पक्का पास हो जाओगे। अगर मैं अभी बोल दूं मैं क्विट करने वाला हूं, फिर तो फेथ आज के दिन से गया। तो एटलीस्ट पंद्रह दिन यही सोच लो कि पंद्रह दिन हमारा जो है वो मेन काम है कि हम एटलीस्ट पंद्रह दिन, मतलब मेरा इंक्लूडिंग पेपर के जो दिन है आपके, हम अपना फेथ ही बना ले अपने पेरेंट्स के ऊपर कि नहीं अब मैं सीरियस हो चुका हूं इन चीजों को लेकर। दूसरा, मैं क्यों डर के पीछे हो जाऊं, चाहे मेरे पास छोटी गन है, चाहे बड़ी गन है, चाहे जो भी है, लेकिन मैं मुकाबला करूंगा, मैं मैदान से पीछे नहीं हटने वाला। जो भी है मुझे लड़ना है, क्योंकि चर्चा मेरी होनी चाहिए इस बार कि मैंने ऐसे लड़ा, मैंने ऐसे तैयारी की, मैंने चाहे टाइम कम था मैंने फिर भी पूरा जोर लगाया।
चाहे वो मैं अपने टेस्ट ही मान के चलूं, लेकिन मैं पीछे हटने वाला नहीं। और हटने की कंक्लूड करने, करने लगूं आपको, हटने की सिर्फ एक ही चांस है, रास्ता आपके पास है, क्या आपका नेक्स्ट प्लान रेडी है? और अगर गारंटी लेते हो अपने आप से, किसी से नहीं गारंटी, अपने आप से, कि उस प्लान के अकॉर्डिंगली आप चल के अपने आने वाली अटेम्प्ट में श्योरिटी के साथ पास होने वाले हो, फिर तो मैं बोलूंगा हाँ ठीक है पंद्रह दिन ना वेस्ट करो। लेकिन अदरवाइज अगर क्विट करके अभी सोचना है, फिर ये पंद्रह दिन वेस्ट करने वाली बात। तो I think आपको एक क्लियर कट आंसर मिल गया होगा। और जो बच्चों की ग्रिप स्ट्रांग है या एवरेज है उनको भी इस चीज के साथ चार्ज मिलेगा कि पीछे नहीं हटना है, ठीक है, एटलीस्ट फेथ बनाने की कोशिश करनी है। तो बाकी आपके माइंड में कोई भी क्वेरी हो मेरे साथ नीचे कमेंट बॉक्स में शेयर कर देना। मैं आपके पास डेली बेसिस पर दिन में एक, दो या तीन बार कभी भी आ सकता हूं। नोटिफिकेशंस को ऑन रखना, एंड तक बना रहूंगा आपके एग्जाम के साथ। मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में। All the best, thank you so much.